Assalamu alaikum students, I am Ali Hamzah, your English teacher. Today we learn lesson number 1 of class 6, the world of books. Reading के साथ, आज हम उर्दु ट्रांसलेशन भी करेंगे. Before starting my lecture, you subscribe this channel, ताके आने वाले lectures आपको बावासानी मुझासर हों. तो आज का हमारा lesson number 1, the world of books. आज को रीट करते हैं. It is wisely said, happy is the man who acquires the habit of reading when he is young. This valuable habit brings before him a lifelong source of pleasure, information, knowledge and inspiration. Ruskin काल बोग्स, किंस ट्रेयर. This is not the treyer of gold, silver, jewels or precious stones. Rather, it is the priceless treyer of knowledge, noble thoughts, high ideals and enlightenment. ये अकलमंदी से कहा जाता है, खुशकिस्मत है वो शख्स जो चुवानी में ही पढ़ने की आदत हासल कर लेता है. ये कीमती आदत इसके सामने जिन्दगी बर खुशी, मौलुमात, इलम और इलहाम का जरिया लाती है. रेसकिन ने कताबों को बादशाहों का हजाना कहा है. ये सोने, चांदी, जेवरात ये कीमती पत्रों का हजाना नहीं, बैलकि ये इल्म, आला आफकार, आला नजरियात और रोशन हैली का अन्मौल हजाना है. परग्राप नमबर टू. राजर, एस खद्टने सुड़िया बाद़ फिता अन्हां इल्टवद का पताबों कहा ज़ए लादाव इल्टेट. इन इशले स्पर आप. इस वे स्पर टू. चोने स्क्रापने स्विट का बादशान हैं. for further guidance mr. s who is also one of reading books told him to go to library and get the application form fill in it and submit it to the library with the membership fee this application will be processed and then a library card will be issued to him entitling him to borrow books from the library this card is required for borrowing or returning books this card also states the rules concerning the use of library materials Raza asked his uncle some more questions about the library and its use this paragraph translation करते हैं Raza एक मुम्तास तालबे इलम ने अपने दादा से पढ़ने की आदत विर्शे में हासल की और फिर इसे तरक की दी इसे डिवेल्प किया अपने फारिव वक्त में इन हिस स्पेर टाइम वो किताबें अहबारात और रसाहल पढ़ता था एक दिन इसने सोचा कि एक बड़ी और उम्दा लाइब्रेरी की रुकनियत मेंबर्शिप हासल करूं वो अपने चचचा एहसन से मजीद रहनमाई के लिए गया मिस्टर एहसन जिन्हें किताबें पढ़ने का भी शोक है ने इन्हें कहा कि लाइब्रेरी में जाकर दरहास फॉर्म हासल करें इसको पूट करें और मेंबर्शिप फीज के साथ लाइब्रेरी में जमा करवाएं जमा करवाएं सबमिट करवाएं इस दरहास पर करवाई होगी और फिर इसे लाइब्रेरी कार् या वापिश करने के लिए जरूरी है इस स्कार्ड में लाइब्रेरी के मौाद मिटिरियल्स के इस्तमाल से मतलिक कौाइट भी बियान किये गे हैं कौाइट गूर्ल्स रजा ने अपने चचा से लाइब्रेरी और इसके इस्तमाल के बारे में कुछ और सवालाद पूछे